यदि चंद्रमा से छठे, सातवें, आठवें भाव में बुध, गुरु और शुक्र स्थित हो, पाप दृष्टि से रहित हो, पाप ग्रहों की दृष्टियाँ ना हो, तो चंद्र आदि योग की रचना होती है। इसी प्रकार लगन से छह, सात, आठ में शुभ ग्रह हो तो लगन से निर्मित योग बनना माना जाता है, तो इसको लगन आदि योग कहा जाता है। लगन लगन आदि योग में चतुर्थ स्थान में कोई अशुभ ग्रह नहीं होना चाहिए। लगन आदि योग में एक ये भी साथ में है कि अगर चौथे घर में एक अशुभ ग्रह है तो ये योग भंग हो जाता है।
ओके।
जातक की कुंडली में बनने वाला यह योग जातक को बलशाली बनाता है। वह राजा, मंत्री या सेनापति जैसे पद प्राप्त कर सकने में सक्षम होता है। व्यक्ति को समस्त सुख संपत्ति का उपभोग करने वाला बनाता है। इस योग में यदि यह तीनों ग्रह गुरु, बुध, बुध, गुरु और शुक्र पूर्ण रूप से बली हों तो अधियोग से उत्पन्न जातक भू संपदा का स्वामी बनता है। अब बली कैसे होते हैं, मैंने आपको बताया था, षडबल देख लेना है और राशियाँ देख लेनी है। अगर कोई ग्रह नीच का है तो कुछ ना कुछ कमी आ जाएगी उसमें। यदि यह तीनों ग्रह मध्य बली हैं, अगर तो बहुत बली हैं तो बहुत बड़ी संपत्ति, मध्य बली हैं तो जातक मंत्री जैसा पद प्राप्त कर सकता है। यदि शुक्र, गुरु, बुध अल्प बली हैं, यानी अगर ये कमजोर भी हैं और ये योग बना रहे हैं तो व्यक्ति में नेता बनने जितना सामर्थ्य तो होगा, यानी वो लोकल अपने गाँव का सरपंच तो बन ही जाएगा। फिर भी अगर ये कमजोर भी हों और ये योग बना रहे हों, इट मीन्स कि ये योग बहुत इंपॉर्टेंट है। लगन आदि और चंद्र आदि योग अच्छा योग है, जिनकी कुंडली में ये योग चंद्र से बने या लगन से बने उन्हें इसका फायदा जरूर मिलता है। जातक के अधीनस्थ अनेक लोग काम करते हैं तथा जातक अनेक लोगों का भरण करने में समर्थ होता है।